नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश विदेश की कुछ प्रमुख खबरों को। आज है पेपर बैग दिवस। आज दुनिया भर में पेपर बैग दिवस मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का उद्देश्य प्लास्टिक के इस्तेमाल को कम करना, साथ ही प्लास्टिक के बजाय पेपर बैग का उपयोग करने के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। पेपर बैग हानिकारक प्लास्टिक की थैलियों के लिए एक पर्यावरण के अनुकूल विकल्प बनकर बीते कुछ समय से उभर कर बाजार में आया है। प्लास्टिक बैग की वजह से पूरी दुनिया में काफी ज्यादा परेशानी उत्पन्न होती देखी गई है। दुनिया भर में समुद्र में प्लास्टिक का कचरा जमा हो रहा है, जिससे मछलियों की जान जा रही है। इसे लेकर कई बार वैज्ञानिकों ने सबको सचेत भी किया है और साल 2050 तक समुद्र में मछलियों के बराबर ही प्लास्टिक जमा होने का अनुमान भी लगाया है। हालांकि कागज की थैलियों का इस्तेमाल शुरू कर दिया गया है, क्योंकि कागज की थैली को दोबारा से रिसाइकल भी किया जा सकता है। उपराष्ट्रपति M Venkaiah naidu ने ग्रीन आर्किटेक्चर पर ध्यान देने की कही बात। उपराष्ट्रपति M Venkaiah naidu ने देश के सभी आर्किटेक्ट समुदाय से ग्रीन आर्किटेक्चर पर ध्यान देने की बात कही है। इतना ही नहीं, उन्होंने सभी आर्किटेक्ट समुदाय से भविष्य में भवन परियोजनाओं में सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने की भी अपील की है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, M Venkaiah naidu ने उक्त बातें national condition of the Indian Institute of Architect I I A net con 2020 को वर्चुअल माध्यम से संबोधित करने के दौरान कही है। इसके साथ ही उन्होंने किसी भी इमारत में सौहार्द बोध और स्थायित्व के बीच सही संतुलन की जरूरत पर भी जोर दिया है। अमिताभ बच्चन और अभिषेक बच्चन के बाद अब ऐश्वर्या राय और आराध्या बच्चन की रिपोर्ट भी आई पॉजिटिव। सदी के महानायक अमिताभ बच्चन की covid19 रिपोर्ट बीते दिन पॉजिटिव आई थी। सिर्फ यही नहीं, उनके बेटे अभिषेक बच्चन की रिपोर्ट भी बीते दिन ही पॉजिटिव आ गई थी, जिसके बाद आज उनकी बेटी और उनकी धर्मपत्नी Aishwarya rai Bachchan की रिपोर्ट भी पॉजिटिव बताई गई है। हालांकि अभिषेक बच्चन ने अपने रिपोर्ट की जानकारी खुद ट्वीट करके दी थी और फिलहाल अमिताभ बच्चन और अभिषेक बच्चन दोनों को नानावती अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मिली जानकारी के अनुसार डॉक्टर अंसारी की अगुवाई में अमिताभ बच्चन का इलाज किया जा रहा है और उनमें covid19 के सामान्य लक्षण बताए जा रहे हैं। फिलहाल उनकी तबीयत स्थिर है। वहीं मिली जानकारी के अनुसार यह भी बताया गया है कि अभिषेक बच्चन की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद आराध्या बच्चन और Aishwarya rai Bachchan की जांच करवाई गई थी, जिसके बाद उनकी पहली रिपोर्ट तो नेगेटिव आई थी, मगर आज दोपहर उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। कांग्रेस के अंदर फिर उठी Rahul Gandhi को अध्यक्ष बनाने की मांग। लोकसभा चुनाव के परिणाम आने के बाद Rahul Gandhi ने कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद से पार्टी बगैर अध्यक्ष के संचालित हो रही थी। हालांकि थोड़े समय के लिए सोनिया गांधी ने अंतरिम अध्यक्ष के रूप में कार्यबल को बढ़ाने का काम किया था। इसके बाद अब एक बार फिर से कांग्रेस के अंदर पार्टी अध्यक्ष की जिम्मेदारी Rahul Gandhi को सौंपने की मांग तेज हो गई है। मिली जानकारी के अनुसार संसद के मानसून सत्र से पहले मुद्दे और मौजूदा राजनीतिक हालात पर चर्चा के लिए बुलाई गई पार्टी सांसदों की बैठक में यह मांग हुई है कि कई सांसदों ने Rahul Gandhi से अध्यक्ष पद संभालने का आग्रह किया है। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी की अध्यक्षता में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पार्टी के लोकसभा सदस्यों के साथ बातचीत भी हुई है। बातचीत में मौजूदा राजनीतिक हालात और covid19 पर चर्चा की गई है। महाराष्ट्र में covid19 के लगातार टूट रहे हैं रिकॉर्ड। महाराष्ट्र में covid19 के बढ़ते मामलों में परेशानी बढ़ा दी है। पिछले 24 घंटे में राज्य में covid19 ग्राफ में सबसे बड़ी बढ़ोतरी दर्ज की गई है। मिली जानकारी के अनुसार बीते 24 घंटे में आठ नए मामलों की पुष्टि की गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, महाराष्ट्र में एक दिन में मिलने वाले मरीजों में यह सबसे ज्यादा मामले हैं, जिसके बाद राज्य में covid19 प्रभावितों की संख्या 2,46,600 पर पहुंच गई है। इतना ही नहीं, स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार एक दिन में 223 मरीजों की जान भी जा चुकी है, जिसके बाद मुंबई में जान गंवाने वालों की संख्या 10,116 हो गई है। इतना ही नहीं, शुक्रवार को भी महाराष्ट्र में 7,862 मामलों की पुष्टि की गई थी। महाराष्ट्र में बढ़ रहे मामलों ने सरकार की परेशानी काफी ज्यादा बढ़ा दी है। हालांकि धारावी में covid19 नियंत्रण के बाद स्वास्थ्य मंत्रालय ने थोड़ी राहत की सांस ली है। रेल मंत्री Piyush Goyal ने बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट पर covid19 के असर होने की कही बात। covid19 ने अपनी चपेट में आम नागरिकों से लेकर बड़ी बड़ी परियोजनाओं को भी ले लिया है। इसी क्रम में भारत में जल्द ही महत्वाकांक्षी बुलेट ट्रेन परियोजना पर भी covid19 नामक ग्रहण लग गया है, जिसकी पुष्टि खुद रेल मंत्री Piyush Goyal ने की है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि मुंबई और अहमदाबाद के बीच महत्वाकांक्षी बुलेट ट्रेन परियोजना के वित्तीय पहलुओं की समीक्षा की जा रही है, क्योंकि covid19 की वजह से खर्च में किफायत बरतने की जरूरत होगी। रेलवे इन परियोजनाओं के लिए प्रतिबद्ध है और हम इसके लिए योजनाओं और लागत को अंतिम रूप देने के स्तर पर काम कर रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि निश्चित रूप से covid19 ने बुलेट ट्रेन के संबंधी हमारी महत्वाकांक्षाओं को बहुत ज्यादा प्रभावित किया है और हम covid19 के बाद की दुनिया में परियोजनाओं पर फिर से विचार कर रहे हैं। ICMR ने की covid19 की जांच जरूरतमंदों को ही करने की appeal. Indian Council of Medical Research ने राज्यों में covid19 की टेस्टिंग में अंधाधुंध बढ़ोतरी देखते हुए अपनी सलाह पेश की है, जिसके तहत ICMR ने covid19 मैनेजमेंट की एक वर्चुअल मीटिंग के दौरान सभी राज्यों से अनुरोध करते हुए covid19 की टेस्टिंग का अंधाधुंध इस्तेमाल से बचने की सलाह दी है, जिसके तहत ICMR ने कहा है कि टेस्टिंग का बेवजह इस्तेमाल किया जा रहा है, जिनकी आवश्यकता नहीं है उनको भी जांच करने से इसका लाभ से ज्यादा नुकसान होने वाला है। इतना ही नहीं, ICMR ने सभी अस्पतालों से covid19 का इलाज करने में भी सावधानी बरतने की बात कही है। ICMR ने साफ तौर पर कहा है कि इन सभी उपचारों को केवल वही इस्तेमाल में लाना चाहिए जहां मरीजों की निगरानी संभव है। बीते 24 घंटे में भारत में मिले रिकॉर्ड तोड़ मामले। भारत में covid19 प्रभावितों की संख्या बढ़ती जा रही है, तो उसके बाद पूरी दुनिया में भारत और तीसरे स्थान पर पहुंच चुका है। वहीं बीते 24 घंटे में covid19 प्रभावितों के रिकॉर्ड तोड़ मामले दर्ज किए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार बीते 24 घंटे में भारत में अट्ठाईस हजार छह सौ सैंतीस नए मामलों की पुष्टि की गई है। इतना ही नहीं, पाँच सौ इक्यावन लोगों की जान भी जा चुकी है, जिसके बाद देश भर में covid19 प्रभावितों की संख्या आठ लाख उनचास हजार पाँच सौ तिरपन हो गई है, जिनमें से फिलहाल दो लाख बानवे हजार दो सौ अंठावन मामले फिलहाल सक्रिय हैं और पांच लाख चौंतीस हजार छह सौ इक्कीस लोग स्वस्थ होकर वापस घर लौट चुके हैं और अब तक बाईस हजार छह सौ चौहत्तर लोगों की जान भी जा चुकी है। हालांकि बड़ी संख्या में दर्ज हो रहे covid19 के नए मामले स्वास्थ्य विभाग की परेशानी का विषय बने हुए हैं और यही कारण है कि जगह जगह पर फिर से लॉकडाउन के नियमों को लागू किया जा रहा है। मोटर वाहन नियमों में केंद्र सरकार करेगी जल्द ही सुधार। देश में बढ़ते प्रदूषण को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ने वाहनों को प्रोत्साहित करने के लिए हाइड्रोजन से चलने वाले वाहनों के सुरक्षा मानकों को लागू करने के लिए केंद्रीय मोटर वाहन नियम में संशोधन करने के लिए सड़क परिवहन मंत्रालय ने इनके लिए अधिसूचना जारी कर दी है, जिसके तहत हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाले वाहनों के सुरक्षा मूल्य के रूप में मानकों को शामिल करने के लिए केंद्रीय मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी में संशोधन का प्रस्ताव किया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्रालय ने पिछले साल ही वाहन और प्रदूषण रहित वैकल्पिक साधनों के रूप में हाइड्रोजन चलित वाहनों को लेकर एक मसौदा तैयार किया था ताकि देश में वायु प्रदूषण से निजात मिल सके। चीनी सेना Pangong tso से हटी पीछे, भारत चीन के बीच उत्पन्न हुए तनाव अब थमता नजर आ रहा है। मिली जानकारी के अनुसार वास्तविक नियंत्रण रेखा पर भारतीय और चीनी सेना पूरी तरीके से पीछे हट चुकी है। मिली जानकारी के अनुसार वास्तविक नियंत्रण रेखा पर भारतीय और चीनी सेनाओं के पूरी तरह पीछे हटने की प्रक्रिया को अंतिम रूप देने के लिए ही लेफ्टिनेंट जनरल स्तर की एक और दौर की बातचीत होनी फिलहाल बाकी है, मगर उससे पहले ही चीनी सेना ने फिंगर फोर पर अपनी मौजूदगी को कम कर दिया है और पेंगोंग झील के कुछ नाव भी हटा लिए हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, पूर्वी लद्दाख के Pangong tso में पांच मई को दोनों सेनाओं के बीच में स्थिति अनियंत्रित हो गई थी, जिसके बाद तनाव काफी ज्यादा बढ़ गया है। WHO द्वारा धारावी मॉडल की तारीफ करने के बाद Rahul Gandhi ने दी अपनी प्रतिक्रिया। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi हर मुद्दे पर सरकार का घेराव करना नहीं भूलते हैं। वहीं अब विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा मुंबई के धारावी बस्ती में covid19 मुक्त होने के बाद किए गए तारीफ पर भी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि सफलता के लिए वहां की जनता विशेष रूप से शाबाशी की हकदार है। दुनिया की सबसे बड़ी झुग्गी बस्तियों में से एक धारावी में संक्रमण के मामलों में लगातार गिरावट आई है, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि WHO ने covid19 संक्रमण रोकने के लिए हमारे देश के धारावी मॉडल की प्रशंसा की है। इस उपलब्धि के लिए जिम्मेदार पूरी टीम और खासतौर पर वहां की जनता शाबाशी की हकदार है। उत्तर प्रदेश में हफ्ते में दो दिन लगाया जाएगा लॉकडाउन। covid19 पर नियंत्रण करने के लिए उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने नई योजना बनाई है, जिसके तहत प्रदेश में 55 घंटे के लिए लॉकडाउन के बाद अब हर हफ्ते में दो दिन तक लॉकडाउन लगाने का निर्णय लिया गया है, जिसके परिणाम स्वरूप अब प्रदेश में सिर्फ पांच दिन सभी आम नागरिकों को लॉकडाउन से छूट मिलेगी, जबकि दो दिन लॉकडाउन के नियमों का पालन करना होगा। मिली जानकारी के अनुसार हफ्ते में दो दिन सभी दफ्तर के साथ बाजार बंद रहेंगे, जिसके बाद हर शनिवार और रविवार को वीकेंड लॉकडाउन लगाया जाएगा, जिसकी पुष्टि उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव अवनीश कुमार अवस्थी ने की है और बताया है कि सरकार ने जिस तरह 55 घंटे की बंदी की है, वैसे ही प्रतिबंध हर शनिवार और रविवार को लगाया जाएगा। पीएम आवास योजना की हर जानकारी मिलेगी Umang App पर। पीएम आवास योजना से जुड़ी सारी जानकारी अब Umang App पर मुहैया करवाई जाएगी। सरकार ने शहरी नागरिकों को आवास प्रदान करने के लिए ही सभी के लिए आवास देने के तहत प्रधानमंत्री आवास योजना की शुरुआत की थी, जिसका फायदा अब तक लाखों लोग उठा चुके हैं, जिसके बाद इस स्कीम को अगले 31 मार्च तक के लिए बढ़ा दिया गया है। हालांकि इस योजना को लेकर के अक्सर लोगों के बीच में कई सारी असमंजस की स्थिति देखी गई है, लेकिन बेहतर सुझाव नहीं मिलने के कारण लोग इस योजना को लेकर अक्सर परेशान नजर आए हैं, जिसके बाद अब सरकारी सेवा देने वाली मोबाइल एप्लीकेशन उमंग के जरिए इस योजना से जुड़ी कई जानकारी के बारे में आसानी से आप लोग पता लगा सकते हैं, जिसके तहत इस ऐप की मदद से कैसे आवेदन करना है, फॉर्म में क्या जानकारी मांगी जाएगी, कितने और वर्ग के लोगों को यह क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी मिलेगी समेत तमाम जानकारी इस ऐप के जरिए आसानी से अब लोग मिल जाएगी।
एयर इंडिया ने 180 ट्रेनों को नौकरी देने का फैसला लिया वापस। covid19 के इस माहौल में देश के विमानन क्षेत्र में छाई सुस्ती की वजह से राष्ट्रीय विमानन कंपनी एयर इंडिया ने 180 ट्रेनी केबिन क्रू सदस्यों को नौकरी की पेशकश वापस ले ली है, जिसकी पुष्टि एयरलाइन के एक अधिकारी ने की है। मिली जानकारी के अनुसार अधिकारी ने बताया है कि एयर इंडिया के 180 प्रशिक्षुओं से नौकरी की पेशकश वापस ले ली गई है। इन सभी ट्रेनर को एयर इंडिया में ट्रेनिंग के बाद नौकरी पर रखा जाना था। हालांकि एयरलाइन की तरफ से एक पत्र भी जारी किया गया है, जिसमें साफ तौर पर लिखा गया है कि विमानन क्षेत्र की मौजूदा स्थिति को देखते हुए एयर इंडिया द्वारा आगे और प्रशिक्षण देना संभव नहीं है। इतना ही नहीं, ट्रेनिंग में ट्रेनिंग शुरू होते समय जो बैंक गारंटी जमा कराई जाती है उसे भी वापस किए जाने का फैसला सुनाया है। गौतम गंभीर ने महेंद्र सिंह धोनी द्वारा आईसीसी ट्रॉफी को जीतने के लिए सौरव गांगुली को बताया जिम्मेदार। अक्सर आईसीसी ट्रॉफी को जीतने के लिए हर ओर महेंद्र सिंह धोनी की तारीफ की जाती है, मगर भारतीय टीम के पूर्व खिलाड़ी गौतम गंभीर का मानना है कि सौरव गांगुली के कारण ही आईसीसी क्रिकेट में महेंद्र सिंह धोनी की जीत हासिल हुई थी, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि मौजूदा बीसीसीआई अध्यक्ष ने अपनी कप्तानी में टीम को बनाया, नए खिलाड़ियों को मौका दिया और उन्हें खिलाड़ियों को आगे देश का वर्ल्ड कप दिलाया। इतना ही नहीं, गंभीर ने आगे यह भी कहा है कि धोनी बहुत भाग्यशाली कप्तान रहे हैं, क्योंकि उन्हें हर प्रारूप में एक अद्भुत टीम मिली है। 2011 विश्व कप टीम की कप्तानी करना धोनी के लिए बहुत आसान था, क्योंकि हमारे पास सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग, खुद मैं, युवराज सिंह, यूसुफ पठान और विराट कोहली जैसे खिलाड़ी मौजूद थे। इसके लिए उन्हें एक बेहतरीन टीम मिली थी। इसके लिए सौरव गांगुली को बहुत मेहनत करनी पड़ी थी। परिणाम स्वरूप धोनी ने ट्रॉफी जीत ली थी। वहीं उन्होंने टेस्ट मैच में भारत को मिली जीत का श्रेय जहीर खान को दिया है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारतीय क्रिकेट टीम के अब तक के सफल कप्तानी का श्रेय किस खिलाड़ी को जाता है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।